नमस्कार, welcome to my channel Ninni Tutorials. Friends, आज मैं Beautiful rose, रेड रोज आपको बनाना बताऊंगी, जो बहुत आसान है, बहुत आसानी से आप बना सकते हो, घर को सजा सकते हो, किसी को दे सकते हो, प्रपोज करना है तो भी उस किसी को दे सकते हो। बहुत ही खूबसूरत है, बहुत आसान है। चलिए बनाते हैं।
दोस्तों, रोज़ बनाने के लिए साटन रिबन आपका एक सेंटीमीटर वाला, दो पेंसिल, एक ग्रीन रिबन, हमारा सिंपल रिबन जो होता है, और जो देखिए दो रबर बैंड भी हमें चाहिए है। देखिए दोनों रबर बैंड में हमने रबर दोनों पेंसिल्स को रबर बैंड लगाया है और इस तरीके से लपेटेंगे कि जो शाइन वाला हिस्सा है वो ऊपर साइड आएगा, देखिए, और दूसरी पेंसिल के ऊपर रॉन्ग साइड आएगा। तो रॉन्ग साइड में हम ये जो टेप है हमारे पास, ट्रांसपेरेंट टेप, ये लगाएंगे तो शाइन साइड में हमारा रोज़ बन जाएगा। तो बस यही ध्यान दे देना है कि जिस साइड शाइन है, साटन है, रिबन साटन साइड है, जो फ्रंट है उस साइड हमें टेप नहीं लगाना है, रॉन्ग साइड वाली पेंसिल के ऊपर टेप लगाएंगे। पहले हम इस तरीके से पिरो लेंगे एक इस साइड से, देखिए बिल्कुल इसी टेक्निक से आप इसे वन सेंटीमीटर का साटन रिबन है ये रेड कलर का, ये देखिए हमने पूरी पेंसिल पे लपेट दिया है। इसको दूसरी साइड भी हम रबर बैंड से उसको फिक्स कर दिया है हमने। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम ये जो हमारे पास टेप है ट्रांसपेरेंट, इसको हम रॉन्ग साइड वाले हिस्से में लगाएंगे, शाइन वाले में नहीं, क्योंकि हमें शाइन वाले में तो फ्लावर बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने उसको फिक्स कर दिया है ताकि हमारा बहुत अच्छा बने हमारा। अब हम इनको रबर बैंड निकाल देंगे। ये देखिए हमने एक रबर बैंड निकाल करके उसको हम पेंसिल को खींच लेंगे, जहाँ टेप लगाई है वहाँ पहले खींच लेंगे, फिर दूसरी साइड खींच लेंगे। ये देखिए हमने उसको जो ट्रांसपेरेंट टेप है उसको हमने देखिए लगा दिया है। ये देखिए हमारा ये एक्स्ट्रा जो रिबन है उसको हमने काट दिया, साटन रिबन को। अब हम ग्लू गन से इसमें गन ग्लू लगा करके इसको लपेटेंगे इस तरीके से, जिस तरीके से ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ग्लू। फ्रेंड्स ग्लू गन से ग्लू लगा करके हम इसे इस तरीके से लपेटेंगे। अभी ये देखिए हम आपके सामने अभी करके दिखाते हैं। इसको स्टार्टिंग में ये देखिए उसको थोड़ा फिनिशिंग करेंगे वहाँ से कॉर्नर में।
कॉर्नर में बहुत अच्छे से कट करा है। कट करने के बाद थोड़ा सा उसको मोड़ दिया है हमने ग्लू लगा के। अब हम इसको देखिए ग्लू लगाएँगे गन से और जितने हिस्से में ग्लू लगाया उतना हिस्सा हम उसको लपेट लेंगे। फिर रिमेनिंग पार्ट में फिर ग्लू लगाएँगे और उसको ये देखिए रिमेनिंग में थोड़ा थोड़ा हिस्से में ग्लू लगाते जाएँगे गन से और हम उसे लपेटते जाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर हमारा रोज़ तैयार है। अब हम ग्रीन रंग का जो है उसका मेज़रमेंट ले लेंगे। देखिए उसका गुलाई घुमा के हमने मेज़रमेंट ले लिया और उतना ही छोटा सा रिबन का टुकड़ा काटा। अब इस टुकड़े का जो किनारी होती है, ये देखिए सिर्फ किनारी को निकाला ताकि हम उसके रेशे निकाल सकें। ये देखिए हम उसके रेशे निकालेंगे और ताकि उसकी खूबसूरती बहुत सुंदर, जब उसको रोज़ पे लपेटेंगे तो वो बहुत खूबसूरत लगेगा। ये कम से कम आधा हम निकाल लेंगे। हमारा ढाई सेंटीमीटर का ये रिबन था, उसमें हम डेढ़ सेंटीमीटर के रेशे निकाल लेंगे। लास्ट का पौन सेंटीमीटर बस रखेंगे, एक सेंटीमीटर, और जो उसके उसके फ्लावर्स के साथ फिक्स करेंगे, जो हम रोज़ में फिक्स करेंगे नीचे नीचे वाला पार्ट खाली। ये देखिए हमने देखिए उतने रेशे निकाल लिए हैं। अब हम ग्लू गन से ग्लू लगाएँगे और उसके से लपेट देंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम रोज़ को लपेट देंगे और ये साइड वाला पोर्शन हमने ग्लू लगा करके मोड़ दिया ताकि रेशे ना निकले साइड से। और बहुत ही सुंदर, देखिए फ्रेंड्स, बहुत खूबसूरत हमारा रोज़ तैयार, बहुत ही खूबसूरत है। आप भी बन, बहुत ही सुंदर, देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत रोज़ तैयार हमारे। आप घर सजाइए। नेक्स्ट वीडियो में नया प्रोडक्ट सीखेंगे।
बहुत ही सुंदर, देखिए Beautiful roses, बहुत सुंदर फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। देखिए आप भी बनाएं इसे। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि वे भी इसे बनाएं। आप इसको अगर इस पे नीचे अगर आप रिंग एक कुछ भी छोटी सी वायर लगा देंगे और उस पे लपेट देंगे तो ये किसी को दे सकते हैं, ये प्रपोज कर सकते हो ये रेड रोज़ को किसी को। इस पे बस आपको एक मैं वो भी बना के नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि हम इसमें वायर लगा के उसमें लपेट के आप इसको किसी को भी दे सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत रोज़ है हमारा, बहुत ही ब्यूटीफुल रेड रेड रोसेज है। हाँ फ्रेंड्स, अगर अभी पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि वे भी इसे बनाएं। मैं बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट सिखाना आपको बताती रहूँगी। Thank you.